सर, फ़िल्म इंडस्ट्री के पापा जी श्री prithiviraj kapoor जी के बारे में आप कुछ बताइए।
हमारे सीनियर थे वो हमसे, लेकिन वो एक ऐसी पर्सनालिटी थी साहब, उनकी डेथ पर mister Sohrab Modi, mister Khwaja Ahmad Abbas Siri sound studio में कंडोलेंस मीटिंग में उन्होंने कहा कि डेलीगेशन गया था रशिया में, तो तमाम लोग बात करते रहे। उसके बाद उनके आ, उसको कहते ना कि वोट ऑफ thanks में उन्होंने ये कहा, we we wish we could have mister personality like mister Prithviraj in our country. ऐसा वो जो आदमी का था और उतने ही दिल का इतना साफ आदमी। शालीमार में हम थे, एक दिन क्या हुआ, वो सब बहुत प्राइस लेते थे वो, तो उन्होंने देखा कि एक ऑफिस पे क्यों लगा हुआ है वर्करों का। शाम को डब्ल्यू जेड अहमद साहब थे मालिक, प्रोड्यूसर डायरेक्टर आए, तो उनके पास कहना, अहमद साहब ये सुबह से देख रहा हूँ ये लाइन लगी हुई है यहाँ पर, क्या बात है? कहता जी वो परसों होली है ना, वो एडवांस चाहिए उनको, तो फिर सुबह से यहाँ खड़े। कहते हैं कि आदमी मुंबई गया पैसा लाने के लिए, वो आएगा तो उनको देंगे, तो इसका मतलब है कि मेरा पैसा भी नहीं आया। उस ज़माने में शायद वो बीस से पच्चीस हज़ार रुपया था साहब इंस्टॉलमेंट, अंदाज़ा लगाइए, फोर्टी सिक्स की बात बता रहा हूँ मैं। तो अच्छा नहीं आया, हम आपके तो पैसे हैं ले जाइए। कहता है अहमद साहब ये पैसा उनमें बांट दीजिए। साहब उस ज़माने में वो पैसा उन लोगों में बांटा गया और सारा स्टूडियो मेरा ख्याल है नाइन्टी कुछ स्टाफ था, यूं हाथ ऊपर उठा के उसके लिए दुआ मांग रहे थे पृथ्वीराज जी के लिए, क्या आदमी है ये, ऐसे पृथ्वीराज जी थे। थर्ड सेवेंटी में मेरी लड़की की शादी थी, तो मनमोहन किशन का फ़ोन आया, यार वो बड़े मियाँ को समझाओ, मतलब पृथ्वीराज पृथ्वीराज जी को, कि क्या वो कहता है तुम्हारी लड़की का टीका देने के लिए वो जाना चाहते, क्योंकि वो शादी के दिन यहाँ नहीं है, अमृतसर को शूटिंग में जा रहे। तो मैंने फ़ोन किया कि पृथ्वीराज जी वो ये, अरे नहीं मैं शादी में नहीं तो मैं आऊँगा, नहीं वहाँ पर उनके यहाँ सेकंड फ्लोर है, आप चढ़ नहीं पाएंगे। बड़ी मुश्किल से उनको पटाया, समझाया। तो ऐसा उनके साथ रपो सबके साथ था उनका, सबसे प्यार मोहब्बत, और बड़े नॉर्मल हुआ करते थे। और पृथ्वीराज जी तो साहब सारी ज़िंदगी में एक पैसा ब्लैक नहीं लिया, आप अंदाज़ा लगाइए। और थिएटर को जिंदा किया, मरे हुए थिएटर को, वहाँ से कई लोग आए फिल्मों में, वहाँ से। हाँ, raj kapoor साहब वगैरह तो बॉम्बे टाकीज में थर्ड फोर्थ असिस्टेंट काम करते थे, फिर केदार शर्मा साहब के असिस्टेंट काम करते थे। हाँ, तो ये ये लोग, ये हर हर इंसान जो है ना एक चैप्टर है सब।